ये हलवा देखने में जितना बढ़िया लग रहा है, खाने में इससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट है और बहुत आसानी से बनके तैयार हो जाता है। आधे से भी कम टाइम लगता है इसको बनाने में और बिल्कुल दानेदार हलवा बनके तैयार होता है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। इस तरह से हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल मूंग दाल लिया है। देखने में बिल्कुल रवा की तरह लग रहा है, लेकिन ये रवा नहीं है, ये मूंग दाल ही है। अगर आप मेरा कल का वीडियो देखे होंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये क्या चीज़ है और इसको मैंने कैसे बनाया है। कल मैंने जो मूंग दाल से आटा बनाने का वीडियो आपके साथ शेयर किया था, आटा को छानने के बाद जो उसके बारीक टुकड़े बचे थे, ये वही टुकड़े हैं। तो आज हम इन्हीं बारीक टुकड़ों से हलवा बनाएंगे, बहुत बढ़िया हलवा बनके तैयार होगा। आप अगर जानना चाहते हैं कि मैंने मूंग दाल से आटा कैसे तैयार किया और ये बारीक टुकड़ा कैसे निकला है, तो उस वीडियो का लिंक मैंने आई बटन और इंड स्क्रीन में दे दिया है, आप देख सकते हैं। और अगर आपके पास इस तरह से मूंग दाल का बारीक टुकड़ा नहीं है तो आप साबुत मूंग लेके उसको बारीक करके भी हलवा बना सकते हैं। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई गर्म हो गई है तो अब इसमें डाल देंगे दो टेबल स्पून देसी घी। ये घी जमा हुआ है तो मैंने एक टेबल स्पून भर के निकाल लिया है और जब ये मेल्ट होगा तो दो टेबल स्पून घी हो जाएगा। तो घी का यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, बस हलवा में जितनी ज़रूरत है उसी के हिसाब से हम घी डालेंगे, इसलिए एक साथ ज़्यादा घी नहीं डालेंगे। जैसे जैसे ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा थोड़ा घी डालेंगे। घी गर्म हो गया है, अब इसमें डाल देंगे पाँच से छः बादाम और लो गैस फ्लेम पे कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। कुछ सेकंड के बाद अब डाल देंगे काजू। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद अनुसार ले सकते हैं और ड्राई फ्रूट की मात्रा भी आप अपनी पसंद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि काजू बहुत जल्दी से फ्राई हो जाता है। काजू पे कलर आ गया है, अब इसको निकाल लेंगे। अब इसी घी में डाल देंगे ये बारीक मूंग और गैस फ्लेम लो रखेंगे। लो गैस फ्लेम पे चलाते हुए इसको भूनेंगे। ध्यान रखेंगे कि गैस फ्लेम हाई नहीं करेंगे, अगर हाई कर देंगे तो मूंग ऊपर से सिक जाएगा और अंदर कच्चा रहेगा। जितना बढ़िया लो गैस फ्लेम पे धीरे धीरे भूनेंगे, हलवा का टेस्ट उतना ही बढ़िया आएगा और हलवा में कलर भी बहुत अच्छे से आएगा। तो देखिए हल्का इसका कलर चेंज होने लगा है, अभी इसको और भूनेंगे। मूंग को जितने अच्छे से भूनेंगे रिजल्ट उतना बढ़िया मिलेगा। तो देखिए मूंग अच्छी तरीके से भून गया है, बहुत अच्छा सा कलर आ गया है और बहुत अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तो एक बाउल मूंग था तो इसमें हम डालेंगे दो बाउल दूध। दूध मैंने मलाई सहित लिया है।
गैस फ्लेम लो रखेंगे और इसको चलाते रहेंगे। चलाना छोड़ देंगे तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो ये मैंने पूरा दो बाउल दूध इसमें डाल दिया है। इसमें थोड़ा-थोड़ा दाना है तो इसलिए गैस फ्लेम हाई या मीडियम नहीं करेंगे, नहीं तो फिर दूध जल्दी से सूख जाएगा और हलवा कच्चा रह जाएगा। तो इसको लो गैस फ्लेम पे ही पकाएंगे ताकि जो मूंग है वो पकता भी रहे और गाढ़ा भी होता रहे। आप चाहें तो इस स्टेज पे इसमें फूड कलर डाल सकते हैं, लेकिन मैं फूड कलर नहीं डालूंगी। हलवा का कलर ऐसे ही बहुत बढ़िया आ जाएगा क्योंकि इसको बहुत अच्छे से हम भूने हैं और अभी बहुत अच्छे से पकाएंगे भी। तो देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है। बस कुछ सेकंड में ही गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, ये टाइम नहीं लगता है। तो अभी भी इसको चलाते रहेंगे लो गैस फ्लेम पे। अगर इसको चलाना छोड़ देंगे तो नीचे से जलने लगेगा और इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो कंटिन्यू चलाना है इसको। अब इसमें दो से ढाई टेबल स्पून देसी घी और डाल देंगे। एक बाउल मूंग था तो इसमें हम एक बाउल चीनी डालेंगे। वैसे चीनी की मात्रा आप अपने पसंद अनुसार थोड़ा सा कम या थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे। जैसे जैसे चीनी मेल्ट हो रहा है वैसे वैसे देखिए हलवा में कितना बढ़िया कलर आ रहा है। तो अभी इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसको ड्राई करेंगे। हलवा थोड़ा सूखा लग रहा है तो इसमें लगभग दो से ढाई टेबल स्पून देसी घी और डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे पूरा छः टेबल स्पून देसी घी डाली हूँ। मूंग दाल के हलवा में जितना घी पड़ता है उसके अनुसार मैंने कम घी डाला है। आप चाहें तो और ज़्यादा घी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें डाल देंगे ड्राई फ्रूट जो मैंने फ्राई किया था तो बारीक काट लिया है। आधा डालेंगे, आधा गार्निश के लिए बचा लेंगे। अब डाल देंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे। हलवा कढ़ाई छोड़ दे रहा है, इसका मतलब हलवा बनके तैयार हो गया है। हम दुकान में या शादी ब्याह में जब moong dal ka halwa खाते हैं तो उसमें घी बहुत ज़्यादा रहता है, तो आप चाहें तो इसमें घी और डाल सकते हैं अपनी पसंद अनुसार। मैंने बहुत ज़्यादा घी का यूज नहीं किया है, बस इतना ही घी डाला है जितने से हलवा आसानी से बन जाए और ये चिपके नहीं। तो देखिए कितना बढ़िया हलवा बना है, देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा है, बिल्कुल दानेदार हलवा बना है। तो अब हम इसको सर्व करेंगे। थोड़ा सा काजू बादाम जो हम बचा के रखे थे उसको डाल देंगे, देखने में और अच्छा लगेगा। तो देखिए कितना बढ़िया मूंग दाल से हलवा बनके तैयार हो गया है। जो हम दाल भिगा के moong dal ka halwa बनाते हैं उसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है। इस तरह से हलवा बनाएंगे तो बहुत कम टाइम में बनता है और बहुत स्वादिष्ट हलवा बनके तैयार होता है। ये बिल्कुल चिपचिपा नहीं है, बहुत बढ़िया हलवा बनके तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं।
तो इस तरह से moong dal ka halwa आप भी बनाइए, उसके बाद अपना कीमती comment ज़रूर दीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ like कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा। बहुत जल्द फिर मिलते हैं एक आसान सी नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching, take care, bye bye.